गुड इवनिंग स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel India old age में आपका स्वागत करती हूँ। आज हम इस वीडियो में हिंद यवन शासक डेमेट्रियस के बारे में पढ़ेंगे। तो देखिएगा, इससे पहले वाले वीडियो में हमने इंडो ग्रीक अर्थात जो हिंद यवन शासकों के आक्रमण थे उनके बारे में पढ़ा, उनके बारे में जो साहित्यिक स्रोत, जो पुरातात्विक स्रोत है, उन सबसे हमने इन्फॉर्मेशन प्राप्त की थी। तो देखिएगा, यदि आप लोगों ने हमारे YouTube channel India olddays को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं और हमारे वीडियोज़ को आप लाइक और शेयर करें ताकि और लोगों तक भी हमारी ये जो इतिहास विषय से संबंधित महत्वपूर्ण परीक्षा उपयोगी जो इन्फॉर्मेशन है वो पहुंच सके। तो देखिएगा, पढ़ते हैं हिंद यवन शासक डेमेट्रियस। ठीक है, डेमेट्रियस अपने पिता यूथीडेमस की मृत्यु के बाद राजा बना था। संभवतः सिकंदर के बाद डेमेट्रियस पहला यूनानी शासक था जिसकी सेना भारतीय सीमा में प्रवेश कर सकी थी। उसने एक बड़ी सेना के साथ लगभग एक सौ तिरासी ईसा पूर्व में हिन्दुकुश पर्वत को पार कर सिंधु और पंजाब पर अधिकार कर लिया। डेमेट्रियस के भारतीय अभियान की पुष्टि पतंजलि के महाभाष्य, गार्गी संहिता एवं मालविकाग्निमित्रम से होती है। इस प्रकार डेमेट्रियस ने पश्चिमोत्तर भारत में इंडो यूनानी सत्ता की स्थापना की। इसने साकल को अपनी राजधानी बनाया था। डेमेट्रियस ने भारतीय राजाओं की उपाधि धारण कर यूनानी तथा खरोष्ठी लिपि में सिक्के भी चलवाए थे। वह एक महान विजेता तथा महत्वाकांक्षी शासक था। उसने एक विशाल सेना के साथ हिन्दुकुश की पहाड़ियों को पार कर सिंध तथा पंजाब के प्रदेशों की विजय की थी। सॉरी। डेमेट्रियस का भारत के साथ संबंध कुछ साहित्यिक तथा पुरातत्वीय प्रमाणों द्वारा सूचित होता है। सामान्यतः माना जाता है कि भारत पर यवनों का प्रथम आक्रमण पुष्यमित्र शुंग के समय में हुआ था और इस प्रकार आक्रमण का नेता डेमेट्रियस ही था। इसका उल्लेख अनेक भारतीय ग्रंथों पतंजलि के महाभाष्य, गार्गी संहिता, मालविकाग्निमित्रम आदि में हुआ है। इन ग्रंथों के अनुसार यवन साकेत माध्यमिका जो चित्तौड़ में है, पंच्चाल तथा मथुरा को जीतते हुए पाटलिपुत्र तक बढ़ाए थे, परंतु वे मध्य प्रदेश में अधिक दिनों तक न ठहर सके और उन्हें शीघ्र ही देश को छोड़ना पड़ा था। और इसके दो कारण थे। गार्गी संहिता के अनुसार उनमें आपस में आपस में ही घोर युद्ध छिड़ छिड़ गया था। पुष्यमित्र शुंग के भीषण प्रतिरोध में भी यवनों के पैर उखड़ गए थे। उसके पौत्र वसुमित्र ने यवनों को सिंधु नदी के दाहिने किनारे पर पराजित कर दिया था। यद्यपि यवन मध्य प्रदेश पर अधिकार नहीं कर सके, तथापि ऐसा प्रतीत होता है कि पश्चिमी पंजाब तथा सिंधु नदी की निचली घाटी पर डेमेट्रियस ने अपना राज्य कायम कर लिया। इन प्रदेशों से उसकी ताम्र मुद्राएं मिलती हैं। इन पर यूनानी तथा खरोष्ठी लिपियों में लेख उत्कीर्ण है। बेसनगर से प्राप्त एक मुद्रा पर तिमित्र उत्कीर्ण मिलता है।
क्रमदीश्वर के व्याकरण में दत्तमित्री नामक एक नगर का उल्लेख मिलता है, जो सौवीर जो है निचली सिंधु घाटी का क्षेत्र प्रदेश में स्थित था। संभवतः इसकी स्थापना डेमेट्रियस द्वारा की गई थी। ऐसा प्रतीत होता है कि उसने साकल पर पुनः अधिकार कर लिया। खारवेल के हाथी गुम्फा अभिलेख में दिमिति नामक किसी यवन राजा का उल्लेख मिलता है। खारवेल का हाथी गुम्फा अभिलेख अपन पहले पढ़ चुके हैं, देखिएगा उसको। इस प्रकार डेमेट्रियस ने ओक्सस नदी से सिंधु नदी तक के प्रदेश पर अपना अधिकार जमा लिया था। अब देखिएगा डेमेट्रियस का साम्राज्य विस्तार। दमित्री अथवा दमेत्रियस हिंद हिंदी यूनानी शासक था। खारवेल के हाथी गुम्फा के लेखों में दमेत्रियस की सेना सहित उपस्थित पाटलिपुत्र से 70 किलोमीटर दक्षिण पूर्व में स्थित राजगृह में बताई गया बताई गई है। सीरियन सम्राट एंटियोकस के साथ संधि और विवाह संबंध हो जाने के अंततर बैक्ट्रिया के राजवंश की बहुत उन्नति हुई। उसने समीप के अनेक प्रदेशों को जीतकर अपने साम्राज्य का विस्तार अपने साम्राज्य का विस्तार किया था डेमेट्रियस ने। बैक्ट्रिया के इस उत्कर्ष का प्रधान श्रेय डेमेट्रियस को है, जो सीरियन सम्राट एंटियोकस तृतीय का जमाता था। बैक्ट्रिया के राजाओं के इतिहास का परिज्ञान उनके सिक्कों के द्वारा प्राप्त होता है, जो कि अच्छी बड़ी संख्या में भारत व अन्य देशों में प्राप्त हुए हैं। ग्रीक लेखक स्ट्रेबो के अनुसार डेमेट्रियस और मिनांडर के समय बैक्ट्रिया के यवन राज्य की सीमाएँ दूर दूर तक पहुँच गई थी। उत्तर में चीन की सीमा से लगाकर दक्षिण में सौराष्ट्र तक तथा इन बैक्ट्रियन राजाओं का साम्राज्य विस्तार था। अब देखिएगा डेमेट्रियस का शासन क्या था, शासन व्यवस्था उसकी कैसी थी। 190 ईसा पूर्व में या इससे कुछ वर्ष पूर्व डेमेट्रियस बैक्ट्रिया के राज सिंहासन पर आरूढ़ हुआ। उसके राज्यारोहण से पूर्व ही यूथीडेमस ने हिन्दुकुश पर्वत को पार कर उस राज्य को जीत लिया था जिस पर सुभाग सेन का शासन था। इसलिए हेरात, कंधार, सिस्तान आदि में उसके सिक्के बड़ी संख्या में उपलब्ध हुए हैं। डेमेट्रियस ने भी एक बड़ी सेना के साथ भारत पर आक्रमण किया। ग्रीक विवरणों में उसे भारत का राजा लिखा गया है और उसमें संदेह नहीं कि भारत की विजय करते हुए वह दूर तक मध्य देश में चला आया था। इस समय भारत में मौर्य वंश के निर्बल राजाओं का शासन था और मगध की सैन्य शक्ति क्षीण हो चुकी थी। मगध महाजनपद के बारे में अपन पहले अच्छे से पढ़ चुके हैं, देखिएगा वहाँ पे। सिकंदर के आक्रमण के समय पंजाब में कठ, मालव, क्षुद्रक आदि जो शक्तिशाली गणराज्य थे, इस समय वे अपनी स्वतंत्रता खो चुके थे और उनकी सैन्य शक्ति नष्ट हो गई थी। यवनों के आक्रमण को रोकने की उत्तरदायित्व उत्तरदायिता अब उन मौर्य सम्राटों पर थी, जिन्हें भारतीय साहित्य में अधार्मिक और प्रतिज्ञा दुर्बल कहा गया है।
ये सम्राट यवनों का मुकाबला कर सकने में असमर्थ रहे। इस कारण यहाँ पर जो इंडो ग्रीक शासक, जो हिंद यवन शासक थे, वो आ सके थे और जो निर्बल शासक थे वो उनका सामना नहीं कर सके थे। ठीक है, तो इस वीडियो में हमने डेमेट्रियस नामक जो यवन शासक था उसके बारे में जानकारी प्राप्त की। आगे के वीडियोज़ में भी हम आपको ऐसे ही परीक्षा से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी देते रहेंगे, तो बने रहें YouTube channel India old days से। धन्यवाद।